नमस्कार मित्रों, मैं आपका मित्र Deepak Taneja आप सभी का स्वागत करता हूं आपके सबसे लोकप्रिय चैनल Your Kaal Chakra में। मित्रों, भगवान सूर्य ग्रह ने अपना राशि परिवर्तन कर लिया है। वे स्वयं की राशि में अपने घर में आ गए हैं। अर्थात कोई भी ग्रह जब स्वयं के घर में होता है तो वो बहुत ही बलवान हो जाता है। ऐसी स्थिति में कोई भी ग्रह की जब ये स्थिति होती है, उसके फल देने की स्थिति बहुत बहुत बेहतर हो जाती है। हम सभी जानते हैं कि उच्च स्वराशि, नीच राशि, मित्र राशि और शत्रु राशि का प्रभाव हर ग्रह के कारण से उसके फल देने की क्षमता पे प्रभाव डालता है। अर्थात जब भी कोई ग्रह अपने घर में होता है तो उसकी स्थिति बहुत बेहतर होती है और जब जब वो अपने घर को देखता है तो भी स्थिति बेहतर होती है। इसी प्रकार से आज मैं सूर्य ग्रह के बारे में आपको बताऊंगा कि उनका अपनी सिंह राशि में प्रवेश से क्या प्रभाव पड़ेगा राशि अनुसार। मेष राशि में, अर्थात चंद्रमा जिनका मेष राशि में है, तो उनके लिए एक पाँच की स्थिति है, नौ पाँच की स्थिति है। ये बहुत ही बढ़िया स्थिति होती है। ये मैं पहले भी आपको कई वीडियोस में बता चुका हूँ कि किसी भी ग्रह का एक पाँच का संबंध, केंद्र का संबंध अच्छे फल देने के लायक होता है, बशर्ते वो आपस में मित्रता का भाव रखते हों। ये स्थिति के कारण से, जैसा कि हम नाड़ी में कहते हैं, डायरेक्शनल एस्पेक्ट में सूर्य और चंद्रमा है। अब सूर्य जब से अपने घर में आए हैं, आपने बड़े सारे अनुभव किए होंगे, उनमें से कुछ अनुभव मैं आपको शेयर करता हूँ। ये आपको मानसिक रूप से बहुत स्ट्रांग करेगा। ये आपको निर्णय लेने में, सही सही निर्णय लेने में और जल्दी निर्णय लेने में एकदम से निपुण बनाएगा। ये आपके मान सम्मान, आपकी सफलता, आपके स्वास्थ्य, हर दृष्टि से बढ़िया है। समाज में आपकी रिकॉग्निशन बढ़ेगी, आपके साथ लोग संबंध बनाने की आतुरता दिखाएंगे। मेष राशि के लोगों को और बेहतर रिजल्ट निकालने के लिए इस समय में आदित्य हृदय सूक्त का पाठ करना चाहिए। सूर्य को जल दें, सूर्य की प्रार्थना, सूर्य को जल देते समय एक मंत्र का जाप अवश्य करें। वह मंत्र है ओम घृणी सूर्य आदित्याय नमः।
मित्रों, आप सूर्य के तेरह नामों में से किसी भी नाम का उच्चारण कर सकते हैं, जैसे कि ओम भानवे नमः, ओम रव्ये नमः, ओम मित्राय नमः, ओम हिरण्यगर्भाय नमः, ओम सूर्याय नमः, ओम भास्कराय नमः। ऐसा कोई भी आप उस समय में बोल सकते हैं, मन ही मन में बोलना है। सावधानी इस चीज़ की बरतनी है कि जल के छींटे पाँव पे ना पड़े, अर्थात किसी बाल्टी में डालें या किसी पौधे में उसका सीधा सीधा जाए वो। अब आती है वृष राशि। वृष राशि के लोगों के लिए केंद्र का संबंध है। चंद्र और सूर्य दोनों ही ल्यूमिनरीज हैं। हमारे पृथ्वी पे जितनी भी रोशनी है ये उसको देने का, दोनों को देने में यही दो ग्रह सक्षम है। सूर्य की रोशनी को रिफ्लेक्ट करने का काम चंद्रमा करता है। ऐसे में केंद्र का संबंध ये भी बहुत बेहतरीन संबंध है। इस संबंध के कारण से एक दूसरे के लिए ये पिलर का काम करेंगे और एक दूसरे की सहायता करेंगे। ऐसे में आपका मान सम्मान, आपके सुखों में वृद्धि, आपके कार्य क्षेत्र में क्षेत्र में वृद्धि, आपके संपर्कों में वृद्धि होगी और वो संपर्क आपके लिए फ्रूटफुल होंगे, आपको आगे ले जाने में सक्षम होंगे। मित्रों, स्वास्थ्य से संबंधित और बेहतर रिजल्ट निकालने के लिए, अपने जीवन में और सुखों की प्राप्ति के लिए आपको भगवान सूर्य देव का को नमस्कार करना चाहिए, आदित्य हृदय स्तोत्र का पाठ करना चाहिए। अगर आप ये नहीं कर पा रहे हैं तो गायत्री मंत्र का जाप करने से भी आपको बहुत लाभ होगा। मित्रों, इसके बाद आती है मिथुन राशि। मिथुन राशि के तीसरे भाव में सूर्य का gochar है। सूर्य स्वराशि है, अपनी क्षमताओं में पूर्णता लिए बैठा है। ऐसे में जब सूर्य भगवान उससे एकादश भाव में बैठे चंद्रमा के लिए बहुत ही शुभ, बहुत ही लाभकारी हैं। आपका पराक्रम श्रेष्ठतम होगा। आप जहां जाएंगे वहां एक राजा की तरह अपना व्यवहार करेंगे। आपके व्यवहार में बहुत ही उत्तमता होगी। आप अपने पड़ोसियों से, अपने कार्य क्षेत्र में सहकर्मियों कर्मियों से बहुत मान सम्मान अर्जित करेंगे। आपके छोटे भाई बहन भी आपके साथ बहुत ही सम्माननीय व्यवहार करेंगे। और बेहतर रिजल्ट निकालने के लिए हमें गायत्री मंत्र का जाप करना चाहिए, आदित्य हृदय स्तोत्र का पाठ करना चाहिए, सूर्यदेव को, भगवान सूर्यदेव को जल देना चाहिए, उनका आशीष प्राप्त करना चाहिए। ये सकारात्मक पराक्रम की वृद्धि में बहुत ही लाभदायक रहेगा। कर्क राशि में भगवान सूर्यदेव का आप ये देखिए कि उसके द्वितीय भाव में बैठे हैं। द्वितीय भाव में बैठे हुए सूर्य का पूरा भाव अपने से बारहवें भाव में बैठे हुए चंद्रमा का है। माता पिता का समन्वय बहुत बढ़िया रहेगा। आपस में एक दूसरे के साथ तालमेल करेंगे। आपस में माता का समर्पण बहुत ज़्यादा बेहतर होगा।
और ऐसे में मानसिक रूप से भी आप अपने को स्वयं को सुरक्षित महसूस करेंगे ओजस्वी तेजस्वी लोगों के साथ बैठकर। ऐसे लोगों में जिनमें सूर्य के समान तेज होगा, सूर्य के समान उनके अंदर गुण होंगे, वो लोग जो जीवन में सफल होंगे, उच्च पद पे बैठे होंगे, उनका सहयोग आपको मिलेगा और आपके जीवन को बेहतर करने में वो बहुत बढ़िया रोल अदा करेंगे। सिंह राशि, सूर्य और चंद्रमा साथ है। भगवान सूर्य आत्मा है और चंद्रमा हमारा मन है। यहाँ पे आत्मा और मन का मिलन है, बहुत ही सुंदर मिलन, बहुत ही बढ़िया मिलन। यहाँ आत्मविश्वास श्रेष्ठतम होगा। उदार हृदय होकर आप सभी का सहयोग करेंगे। एक एक व्यक्ति के लिए आपके मन में हमेशा सहायता करने का वो होगा, लेकिन इसके साथ अद्भुत लीडरशिप की क्वालिटी आपके अंदर होगी। दृढ़ निर्णय लेंगे और स्वास्थ्य बहुत अच्छा होगा। आप जो भी निर्णय लेंगे उस पर अडिग रहेंगे और उसके कारण से आपको खूब सफलता मिलेगी। मित्रों, ये समय आपके लिए बेहतरीन, बहुत ही बढ़िया है। इसका उपयोग करें, भगवान सूर्यदेव की प्रार्थना करें, गायत्री मंत्र का जाप करें, बहुत अद्भुत फल आपको मिलने वाले। बड़ों का सम्मान करें, उनसे आप आशीर्वाद प्राप्त करेंगे। ये समय आपको पूरी सफलता देके जाएगा। कन्या राशि वालों के लिए बहुत ही बेहतरीन समय। बारहवें भाव में सूर्यदेव बैठे हैं और पीछे से उनको पूरा राजसी सहयोग प्राप्त हो रहा है। राजा के समान जो तेजस्वी लोग हैं अपनी अपनी पूरी शक्तियों के साथ उनके साथ सहयोग का कार्य करेंगे। लेकिन ऐसे में जिनके प्रति आपने कभी बुरा कार्य किया है और वो उच्च पद पे बैठे हैं तो उनसे आपको हानि हो सकती है। तो ऐसे में किसी भी स्थिति में किसी से बहस और विवाद में ना उलझे। विवाद में उलझे बगैर अपने कार्य करने का पूरा प्रयास करें। स्वास्थ्य के लिए थोड़ा सा ध्यान रखें। नेत्र संबंधित स्वास्थ्य के लिए, हड्डियों से संबंधित स्वास्थ्य के लिए, हृदय से संबंधित स्वास्थ्य के लिए विशेष ध्यान रखें। बेहतर रिजल्ट निकालने के लिए आदित्य हृदय स्रोत का पाठ, गायत्री मंत्र का पाठ, सूर्य भगवान को जल देने से, उनके नामों का वर्णन करने से आपको बहुत लाभ होगा। तुला राशि के एकादश भाव में यह संबंध बन रहा है, बहुत ही बेहतरीन। आपका संपर्क बड़े उच्च उच्च पद के लोगों के साथ होगा, आपका नेटवर्क बहुत बढ़िया हो जाएगा। आपको इस समय में सब कुछ बेहतरीन करने का प्रयास करना है। अपने जीवन के सभी बेहतर रिजल्ट निकालने के लिए आपको ऐसे में एक एक संबंध के साथ आगे बढ़कर अपनी कोशिशें बढ़ानी हैं। आपको उनका पूरा सहयोग और आशीर्वाद प्राप्त करेगा। अगर सरकार द्वारा कोई भी समस्या आपके जीवन में चल रही थी, इस समय में उसे सोल्व करने का प्रयास करें। सकारात्मक रिजल्ट निकलेगा, आपके फेवर में रिजल्ट निकलेगा। उत्तम स्वास्थ्य के लिए गायत्री मंत्र का जाप करें, आदित्य हृदय स्रोत का जाप करें, सूर्य भगवान को जल दें और उनसे आशीर्वाद प्राप्त करें और घर के बड़े बुजुर्ग और समाज के प्रतिष्ठित लोगों के साथ अच्छे संबंध बनाएं, आपको पूर्ण राज का एहसास होगा। वृश्चिक राशि में चंद्रमा यूं तो कमज़ोर होता है, लेकिन केंद्र का संबंध होने के कारण से भगवान सूर्यदेव उन्हें बहुत सहयोग करेंगे और उनको शक्ति प्रदान करेंगे कि अपनी इस वीकनेस को वो काफ़ी हद तक कम कर लेंगे। ऐसे में उन्हें कार्य क्षेत्र में बहुत लाभ मिलने वाला है। उनको अपने कार्य क्षेत्र के अंदर, अपने कार्य क्षेत्र में जो उच्च पदस्थीन लोग हैं, जो ऊंचे पदों पे बैठे व्यक्ति हैं, उनके साथ संबंध बेहतर बनाने चाहिए। अपने कर्तव्य का पूर्ण निवारण करना चाहिए। किसी भी कर्तव्य निर्वहन में कहीं पर भी कोई कमी नहीं होनी चाहिए। अगर वो ऐसा करते हैं तो उनको किसी भी प्रकार की कोई समस्या का सामना करना नहीं पड़ेगा। मित्रों, और बेहतर रिजल्ट निकालने के लिए आदित्य हृदय स्रोत, गायत्री मंत्र और भगवान सूर्यदेव को जल अर्पित करें। अपने जहाँ वो रहते हैं उस समाज में प्रतिष्ठित लोग, जहाँ वो कार्य करते हैं उस क्षेत्र के उस क्षेत्र के जितने सफल और प्रतिष्ठित लोग हैं, सरकार में बैठे हुए लोगों के प्रति बहुत बढ़िया अपना संबंध बनाएं और आपको लाभ ही लाभ होगा। सरकार के साथ ईमानदारी बहुत ज़रूरी है। ऐसे में नियमों का पालन करना बहुत आवश्यक है और बहुत ही बेहतर रिजल्ट निकलेंगे। सरकार आपको पूरा सहयोग करेगी। उच्च पद पे बैठे हुए सभी लोग, राजनीतिज्ञ लोग आपको पूरा सहयोग करेंगे। धनु राशि, ये उसके भाग्य भाव में बहुत ही सुंदर योग बन रहा है। धनु राशि वालों को बहुत अधिक लाभ की स्थिति होगी। उनके लिए उच्च पद पे बैठे सभी लोग पूरा पूरा सहयोग करेंगे, उनको हर प्रकार की सहायता करेंगे। उनको भी बड़ी समझदारी से इस समय का सर्वश्रेष्ठ उपयोग करने के लिए राजनीतिज्ञों के साथ, उच्च ऑफिशियल सरकारी पद पे बैठे, ऊंचे पद पे बैठे व्यक्तियों के साथ, सरकार के साथ एवं अपनी संस्था के सबसे बड़े पद पे बैठे व्यक्तियों के साथ अच्छे संबंध बनाने हैं और अच्छा सहयोग करना है। किसी भी स्थिति में कहीं पर भी बड़े पद पे बैठे व्यक्ति से विवाद में नहीं उलझना है। इसके साथ मित्रों, उन्हें इस चीज़ का भी ध्यान रखना है कि घर के बड़े बुजुर्ग और समाज के प्रतिष्ठित और बुजुर्ग लोग हैं, जो पिता समान लोग हैं, उनका भी आशीष लेते रहें। ये आशीष बहुत ही लाभदायक रहेगा। पिता समान सभी लोग इस समय में उनको आशीष देना चाहते हैं, वो आगे बढ़कर आएँ और आशीर्वाद के लिए कुछ कार्य करके दिखाएं। जैसे ही आप उनको कोई आशीष मिलेगा, आप देखेंगे कि उनके जीवन की सब स्थितियां पिछले जो काफ़ी समय से उनके लिए कुछ विपरीत रही भी होंगी, तो अब वो बढ़िया हो जाएंगे। इस रिजल्ट के और बेहतर करने के लिए आपको गायत्री मंत्र का जाप करना चाहिए, भगवान सूर्यदेव की आराधना करनी चाहिए, रुद्राभिषेक करना चाहिए, उनको साथ साथ आदित्य हृदय स्रोत भगवान सूर्यदेव को जल दें। जल देते समय मैंने जो आपको शुरू में बताया था, एक मंत्र होता है ओम घृणी सूर्य आदित्याय नमः, इसका जाप अवश्य करें। पैरों पे जल नहीं गिरना चाहिए, मैं फिर रिमाइंड करा रहा हूँ, ये आपको जान के रखना चाहिए कि कोई बाल्टी रख कर करें या कहीं पर सीधा पौधों में पानी जाए। मकर राशि, मित्रों मकर राशि के लिए ये छः आठ की स्थिति है। मैंने ये बात आपको पहले भी कई बार बताई है कि छः आठ की स्थिति में व्यक्ति के लिए कोई भी व्यक्ति हो उसके लिए थोड़े संघर्ष बढ़ जाते हैं। स्वास्थ्य संबंधित समस्या, उच्च पद पर बैठे लोगों से विवाद होने की समस्या हो सकती है। सावधानी बरतनी है। किसी भी स्थिति में सरकार, सरकारी पद पर बैठे हुए लोग जो उच्च पदस्थीन हैं, जिनके पास बड़ा पद प्राप्त है, उनसे किसी भी प्रकार के विवाद में नहीं उलझना है। ऐसे में अगर आप ऐसा करते हैं तो आपको समस्याएं होंगी। किसी भी स्थिति में किसी पिता समान व्यक्ति का दिल नहीं दुखाना है, अदरवाइज आपको स्वास्थ्य संबंधी समस्याएं कैसी, जो हृदय से संबंधित हो सकती हैं, आपके डाइजेस्टिव सिस्टम से संबंधित हो सकती हैं, आपकी भूख कम हो जाए, आपका पाचन क्रिया खराब हो जाए, इसके साथ साथ कहीं ना कहीं आपको आँखों से संबंधित भी समस्याएं हो सकती हैं। मित्रों, आपकी इम्यूनिटी बिल्कुल डाउन हो सकती है। ये समय विनम्रता के साथ गायत्री मंत्र के जाप का है। इस गायत्री मंत्र के जाप के साथ साथ मित्रों, हमें किस चीज़ की सावधानी बरतनी है, वो है हमें हमेशा याद रखना है कि आदित्य हृदय स्रोत नियमित रूप से सुबह के सम-, समय अवश्य करें। जब तक भगवान सूर्यदेव सिंह राशि में है तो हमें किसी भी स्थिति में इसके अंदर कोई गैप नहीं डालना। बड़ी विनम्रता से बड़े बड़े बुजुर्ग लोगों से आशीर्वाद प्राप्त करते रहें। किसी भी स्थिति में अपनी वाणी के द्वारा किसी के साथ गलत व्यवहार ना करें, अन्यथा यह समय आपको आगे जाकर कोई हानि दे के चला जाएगा। कुंभ राशि में आमने सामने की स्थिति है। चंद्रमा भी अपनी शत्रु राशि में है, लेकिन उसको मित्र का के दर्शन हो जाते हैं, उसकी स्थिति बहुत अच्छी होती है। यहाँ पर आपके लिए एक बहुत ही उपयोगी स्थिति है कि मन को पूर्णता आप पूरी शक्ति दे सकते हैं कि वो दृढ़ निश्चय करके कोई भी निर्णय लेकर आगे बढ़ने का कार्य करे, वो बहुत अच्छे से कर सकता है। यहाँ पे सूर्य भगवान पहले ही बहुत स्ट्रांग है। चंद्रमा के साथ स्थिति अच्छी होने के कारण चंद्रमा को भी अपनी पूरी शक्ति दे रहे हैं। भगवान चंद्रदेव पूर्ण प्रकाश करने की स्थिति में है, तो आपको अपने मन को, आत्मा को पूरा सभी स्थितियों में ईश्वर की तरफ लगाना चाहिए। सरकार के प्रति निष्ठावान, बड़े बुजुर्गों का आदर करना, साथ ही हर समय देश के प्रति वफादार रहना है। आपका नेटवर्क बहुत बेहतर हो जाएगा। आप उच्च पद पे बैठे लोगों के साथ अच्छे संबंध बनाने में सफल होंगे, जिसका लाभ आपको आगे जीवन भर मिल सकता है। मित्रों, ये समय जो होता है इसका उपयोग करना ही सीखना चाहिए। सफलता और विफलता में सही समय पर किया गया कार्य का ही अंतर होता है कि जिसके कारण से आपके जीवन की परिस्थितियां बदल जाती हैं। यहाँ पर बड़े बुजुर्ग, उच्च पद पे बैठे राजनीतिज्ञ, सरकार, किसी से भी विवाद में नहीं उलझना है किसी भी स्थिति में। मीन राशि वाले जातकों के लिए ये फिर छह आठ की स्थिति है। ऐसे में आप अपने मन के भाव कहीं पर भी अच्छे से व्यक्त नहीं कर पाएंगे। आपको बहुत सारी स्थितियों में कन्फ्यूजन्स होगा। आप बहुत सारे निर्णय लेने में दृढ़ता नहीं दिखा पाएंगे। आपको जहाँ पर स्ट्रांगली खड़ा होना चाहिए वहाँ पर खड़े होने में दिक्कत होगी। आपको सरकार, सरकार से जुड़े हुए लोगों के साथ संबंध बनाने में भी समस्या हो सकती है। तो ऐसे में सावधानी बरतें, भगवान विष्णु का नाम का स्मरण करें। इस समय में आदित्य हृदय स्तोत्र का पाठ करें, गायत्री मंत्र का पाठ करना और रविवार के रविवार गायत्री हवन करने से आपको बहुत लाभ होगा। इस समय का सही उपयोग करें, किसी से विवादों में ना उलझें। अपने उच्च पद के ऊपर बैठे व्यक्तियों के साथ किसी स्थिति में भी आपको कोई विवाद नहीं करना है। अपने सोसाइटी में, अपने ऑफिस में, जहां आप समाज में रहते हैं वहां पर कहीं पर भी विवादों में नहीं जाना है। ये स्थिति आपके लिए फिर बहुत ही लाभदायक हो जाएगी। आपको हर स्थिति में इसका लाभ ही लाभ मिलेगा। मित्रों, मैं आप सभी के लिए भगवान से प्रार्थना करता हूं कि आप सबको बहुत सफलता दे, सुख दे और सही निर्णय लेने में आपको सक्षम बनाए। इस आज के लिए बस इतना ही मित्रों। इसके साथ नमस्कार, धन्यवाद।